असलाम लेकुस्ट्रोंट्स इस वीड़े हम पढ़ेंगे क्लास 10 के मैथ के चप्टर 5 का टॉपिक 5.3 जिसमें हम आपको एक्स्प्लेइन करूंगी फंक्शन्स और साथ में रिलेशन्स कभी बताऊंगी फंक्शन्स हम पढ़ेंगे into, one and one, onto और byjective तो देखते हैं फंक्शन्स हमारे पास function या mapping क्या होता है हम suppose करते हैं A और B दो non-empty sets है then relation function A to B is called a function if domain of function is equal to A तो हमारे पास ये function for example यहाँ पे हम देख लेते हैं यह हमारे पास set A है और यह हमारे पास set B है तो उन्होंने कहा है कि relation जो है हमारे पास function तब होगा अगर इस function की domain जो है set A की सारी elements के equal हो यानि हम set में जो x elements लिखेंगे जो domain लिखेंगे वो 0, 1, 2, 3 जो set A में है वो हो यानि domain F is equal to A यहाँ पे function की domain A set के equal हो पहली यह मारे पास condition है और फिर दूसरी condition है every x belongs to A x यानि वो ही जो हम set में domain की जगा लिखते है set में हमारे पास values 2 terms में होती है जैसे 5, 3, 4, 8 तो जो पहली वाली element होती है हम उसे x के साथ denote करते हैं और दूसरी y, x, y होता है हमारे पास एक set तो x जो है अगर A को belong करता है appears in one and one only one ordered pair in F और यह A जो है एक ही ordered pair बनाता है यानि यह दुबारा appear नहीं होता तब यह function होगा इसे आगे भी हम detail से देखते हैं इसकी alternate definition यह है कि suppose करते हैं A और B दो non empty sets हैं यानि यह sets empty नहीं है तो relation जो है वो function तब होगी अगर function जो है domain उसकी equal है A के और सारे जो x की elements है वो belong करती है A के तो तब हम कह सकते हैं कि इस तरह से हमारे पास image element बने Y जो हमारे पास B के अंदर जो भी elements होगी वो होगा और वो x का function जो है B के अंदर belong करे तो हम इसे कह सकते हैं कि यह को unique image element है इसे भी आगे detail से देखते हैं फिर हमारे पास है domain and code domain and range of function domain क्या होता है code domain क्या होता है और range क्या होता है एक function का अब हमारे पास एक function है A, B तो A जो है इस function की domain होगी और B इस function की code domain होगी domain F is the set consisting of all first elements of each ordered pair एक ordered pair होती है हमारे पास x, y और first सारी elements को हम x कह सकते हैं तो अगर domain F जो है वो होगी हमारे पास first elements यहाँ पे यह domain है 0, 1, 2, 3 हमारे पास ordered pair में यह सब x की जगा आते हैं यानि first place लेते हैं and range F is the set consisting of all second elements of each ordered pair in F और अगर हमारे पास एक ordered pair है x, y तो हमारे पास range वो होगी जो हमारे पास second पे आती है सारी elements यानि y की place पे आती है x, y में अब आगे हम देखते हैं relation और function में difference क्या है suppose हम करते हैं कि A है 0, 1, 2, 3 यहां पे set A हमारे पास है 0, 1, 2, 3 set B है हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5 तो यह set B है हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5 यहां पे हमारे पास 5 की need नहीं थी लेकिन 5 यहां पे आप लिख भी सकते हैं तो हमने क्या define करना है function को कि A और B का relation आपस में यह function है define a function F where A employs to B A और B का हमने function बताना है तो हम क्या करते हैं F हमारे पास function होता है XY, XY होती है audit pair यह मारे पास question है कि इस तरह का function हो कि Y equal हो X plus 1 Y ऐसा number हो अगर हम X में 1 add करें तो हमारे पास Y आई For all X belongs to A and Y belongs to B और सारों में हमारे पास X जो है वो A से बिलॉंग करता हो A set से और Y जो है वो B set से बिलॉंग करता हो अब यहाँ पे हमारे पास इस तरह से यह function बन रहा है किस तरह से बन रहा है Y हमारे पास आना चाहिए X plus 1 X है यहाँ पे 0 और Y है 1 तो 0 plus 1 Y आजएगा 1 X है 0 तो 0 plus 1 Y आजएगा 1 यहाँ पे X 1 है तो 1 plus 1 Y आजएगा 2 फिर 2 यहाँ पे X है तो 2 plus 1 Y आजएगा 3 यह मारे पास condition अपलाई होने चाहिए कि Y equal हो X plus 1 के यहाँ पे X है 3 3 plus 1 4 तो Y equal आजएगा 4 के यह condition सब में यहाँ पे प्रूव होगी हमने यहाँ पे इसके कुछ sets बना दिये relations बना दिये अब domain of F is equal to 0, 1, 2, 3 यह हमारे पास given है कि A set 0, 1, 2, 3 है domain हमें पते है वो होती है जो function में X की place लें यहाँ पे X की place इस audit pair में first elements होती है इन सब sets में first elements को हम देखेंगे 0 है 1 है 2 और 3 तो यह सब मिलके एक set बनाएंगे और यह हम कहेंगे domain है this function की और यह domain किसके इकवल आ रही है A set के इसी तरह range को देखते है अब range है function की यहाँ पे क्या वन रही है 1, 2, 3, 4 हमने B के जो 5th element है यह 5 यहाँ पे 5 लिखा होगा उसको हमने use नहीं किया तो यहाँ पे हम कहते हैं जो range आई है हमारे पास function की 1, 2, 3, 4 यह sub set है B का यानि एक इसके अदर 5 नहीं है वैसे यह B के अदर यह बाकि सारी elements मुझूद है अब यह examples हैं relations की लिकिन functions की नहीं हमारे पास कोंसी यासी relations है जो function नहीं होती अब देखे हमारे पास सारे function जो है relation होते हैं लिकिन कुछ relations functions नहीं होते अब यहाँ पे हमारे पास G जो है यह एक relation है लिकिन function नहीं because an element A belongs to A यहाँ पे set A यह है और set B यह है तो एक element A जो है ये belong करती है A पे इसके पस तू images है B में यानि A जो है ये एक image बना रही है A1 और एक image बना रही है A2 ठीक है इस तरह से इसके पास 2 images है set B में तो ये function नहीं हो Сकता कौन सा function नहीं हो सकता अगर set A की जो element है वो set B में दो images बना ले, यानि set A जो है, ये two times set B use कर ले, ठीक है, पहले ये हमने देख लिया and H is not a function because an element D belongs to A has no image in set B और डूसरी बात, ये तब function नहीं हो सकते, अगर A की कोई element unused रहे ठीक है, यहाँ पे A में महारे पास elements है, A, B, C, D और B में elements है, 2, 4, 6 तो D जो है, किसी के साथ image नहीं बना रहे, किसी के साथ अपना relation नहीं बना रहा, इसलिए यहाँ पे A जो हमारे पास relation है यह function नहीं हो सकता, अब देखें, यहाँ पे यह जो हमने बात की थी A अपना relation बना रहे, लेकि यहाँ पे 5 बच रहे ना B के पास तो B किसी के साथ नहीं बना रहा, B में बच सकता है, तब वो function ही होगा, A में अगर कोई बच जाता है हाली, तो वो function नहीं हो सकता A में ज़रूरी है कि A की सारी elements B के साथ एक ना एक image form करें, इसको और detail में देखते हैं, तो हमारे पास यह है relation 1 और यह है relation 2, relation 1 हमारे पास function है, ठीक है यहाँ पर यह domain है 158 और range है A और B तो यह function किस तरह से है हमारे पास इसके relations इस तरह से बन रहे है 1 B, 5 A, 8 B ठीक है, इस तरह से relations बन गे कि 1 ने B के साथ जाइनिंग कर ली 5 ने A के साथ और 8 ने B के साथ, नोट करें हमारे पास A की अलग-अलग elements ठीक है, B के साथ देखें, इनने फॉर्म कर ली अपनी image तो यह जो है set B इसमें हमारे पास 2 times यह B यूस हो रहे है B जो है, A set A में 1 के साथ भी बना रहे है अपना relation और यहां पे 8 के साथ भी बना रहे है तब यह function हो सकता है अभी हमने क्या देखा यहां पे A जो है दो images बना रहे है B में, तब यह function नहीं हो सकता इसी तरह यहां पे भी हमने देखा कि A में हाली छूट रहे है तब यह function नहीं हो सकता है तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि B जो है दो फॉर्म कर रहा है तब यह function हो सकता है अगर 8 जो है B के साथ भी बना रहा होता A के साथ भी बना रहा होता यहाँ से दो arrows जा रही होते तब यह function ना होता relation to देखते हैं अब यह relation to function नहीं है मैंने आपको क्या कहा सारे relation function हो भी सकते हैं या नहीं भी लिकिन जो functions होते हैं वो relation जरूर होते हैं तो यहाँ पर यह relation यह function नहीं है वो क्यों इस तरह से बन रहे कि 1 जो है B के साथ भी बना रहा है ठीक है आगे हमारे पास 5 A के साथ भी बना रहा है और C के साथ यह वो ही है जो हमने अभी देखा तो यह जो हमारे पास सेट A की element 2 images नहीं बना सकती बी में अगर वो बनाती है तो वो function नहीं होगा the same x value 5 has 2 different y values तो इसको सेट में हम इस तरह से देखेंगे कि हमारे पास यह जो domain है यानि 2 times आगी 5 ठीक है और range इसके पास A भी है और C भी है तो यह दो y values है इसके पास यानि domain हमारे पास 2 times repeat नहीं होनी चाहिए तब यह function अगर यह repeat होती है यानि 2 times हमारे पास domain repeat हो रही है 5 एक दफाह आ रहा है A के साथ एक दफाह रहा है C के साथ तब यह function नहीं होगी अगर domain हमारे पास repeat नहीं होती लिकिन range repeat होती है यहाँ पे range में हमारे पास सब B B यहाँ पे 1 के साथ भी आ रहे है और 8 के साथ भी आ रहे है तो यहाँ पे तब यह function हो सकता है तो क्या आपने याद रखना है कि range में अगर हमारे पास repeat होती है तो यह function हो सकता है लिकिन domain अगर हमारे पास repeat हो रहरे है यानि एक्स की values repeat होती है तो यह function नहीं हो सकता इन से points को आप note कर लें आगे हम functions को देखते हैं तो functions में हमारे पास आज़ेता है into function, एक function a to b is called an into function, if at least one element in b is not an image of some element of set a, तो मारे पास ये into function तब होगा अगर b की कोई एक element खाली हो, simple आप इसको लिखने, इसकी identification लिखने note कर ले, into function तब होगा, if one element of b is left alone, एक element of b को हमने छोड़ दिया है के लिए is called an into function, if at least one element of b is not an image यानि b की कोई न कोई एक element a के साथ image ना बनाती हो कोई भी relation ना बनाती हो तब ये हमारे पास into function हो जाएगा of set a, that is range of f is a subset of b, यानि जो हमारे पास range आएगी ना वो हमारे पास b का subset होगी b की जायर सी बात है जब एक element use नहीं हो रही, बाकी तीन हो रही है तो उसका subset बन जेगी वो क्यूंकि एक element तो भी नहीं है जब ये एक element आजेगी तब वो उसका set होगी तो for example, we define a function a to b such that function हमारे पास relation यहाँ पे क्या बन रही है 0, 1 के साथ भी बना रहे है 1, 1 के साथ भी बना रहे है अब note करें यहाँ पे क्या हो रहे है यहाँ पे हमारे पास range जो है 2 times आ रही है लिकिन domain 2 times नहीं आ रही तो यह function है अगर domain 2 times आती तो यह relation होता अब इसको आगे नहीं देखते तो यहाँ पे function आ गया 0, 1, 1, 1 देखें यहाँ पे range रिपीट हो रही है यह 1 और यह 1 फिर 2, 3 और 3, 2 वेर A is equal to अब यहाँ पे हमारे पास A set यह given था और B set यह given था यह हमने लिख दिया तो F is an into function into function की आप note करेंगे क्या है इसकी identification 1 element of B is left alone B की A के element को अकेला छोड़ दिया जाता है यानि 4 को हमने अकेला छोड़ दिया अब हम देखते हैं 1 and 1 function a function F A to B is called a 1 and 1 function if all distinct elements of A have distinct images in B that is Fx1 is equal to Fx2 x1 is equal to x2 belongs to A अब साब यह देखते हैं हमारे पास 1 and 1 function की identification क्या है यह तब होता है जब A की B के साथ हर अलग image बनी हो if A has different relation with B ठीक है यहाँ पर क्या होता है यह देखें यह A 0 जो है यह 1 के साथ भी आ रहा है 1 जो है 1 के साथ भी आ रहा है यानि B जो है 2 times use कर सकता है set A लिकिन इस case में set B जो है यह 2 times नहीं use करेगा set A A की जो हर इमिज अलग होगी 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4 ठीक है साथ अलग हो रहा है देखें यहाँ पर हम set B को हाली छोड़ रहे है तो यहाँ पर यह into function भी हो सकता है क्यूंकि into function तब होता है कि अगर B की एक element को हाली छोड़ दिया जाए तो यहाँ पर हम for example एक example ले लेते हैं कि A set मारे पास यह है 0, 1, 2, 3, B set है 1, 2, 3, 4, 5 तो हम then we define a function A to B तो हम फिर function A to B को इस तरह से define करती है कि एक function है x, y तो y equal हो x plus 1 k for all x belongs to A and y belongs to B तो यह हमने set कहां इस तरह का बनाया कि x plus 1 हम करें तो y के equal है 0 plus 1 करेंगे तो y आजएगा 1 1 plus 1 यानि x plus 1 करेंगे तो 2 आजएगा equal आजएगा y के फिर 2 plus 1, 3 equal आजएगा y के 3 plus 1, 4 equal आजएगा y के तो यह f is a 1 and 1 function इसकी सारी अलग images बनती हैं B के साथ इसकी domain और range को देखते हैं तो इसकी domain देखें 0, 1, 2, 3 और इसकी range देखें 1, 2, 3, 4 ना domain में कोई value repeat हुई है ना range में कोई value repeat हुई है तो इसलिए यह हमारे पास 1 and 1 function है अगर value repeat होती है किसी में भी तो यह 1 and 1 function नहीं हो सकता वैसे चोगर domain में value repeat होती है तो obvious लेमें पता है वो function ही नहीं हो सकता लेकिन अगर range में होती है तब वो one and one function नहीं हो सकता कोई और function हो सकता है अब हम देखते हैं into and one and one function यानि into भी हो वो function और one and one function भी हो तो इसका एक और नाम है injective function ठीक है यहाँ पे हमारे पास है into and one and one function इसे injective function भी कहा जाता है function discussed in B is also an into function ठीक है कहा वो किस तरह से क्योंके B की एक element को नहीं अगेला छोड़ दिया हमारे पास into function की थी identification कि one element of B is left alone यहाँ पे B की एक element को अगेला छोड़ दिया है तो फिर यह हमारे पास हो गया into function और one and one इसलिए क्योंके कोई भी इसकी range रिपीट नहीं हो रही तो यह जो function है यह into भी है one and one भी है into और one and one दोनों जो function हो उसे हम कह सकते हैं injective function दी देखते हैं an onto और surjective function एक onto और surjective function कौन सा होता है अब function A to B is called an onto function if every element of set B is an image of at least one element of set A अब onto function का हम देख रहे हैं इसे surjective function भी कहा जाता है यह onto function तब होगा अगर B की हर element जो है A की किसी न किसी element से match है यानि यहाँ पर B की element को अकेला नहीं छोड़ा जा सकता अगर अकेला छोड़ेंगे तो वो onto function ही नहीं होगा तो यहाँ पर आजेगा that is range of F is equal to B तो हमारे पास range जो होती है इस function की वो B के equal आनी चाहिए वो subset of B नहीं होना चाहिए यानि B के सारी elements यूज में होनी चाहिए कोई भी element अकेला नहीं छोटी होनी चाहिए for example A हमारे पास है 0, 1, 2, 3 B हमारे पास है 1, 2, 3 तो function हमारे पास यह तब होगा onto जब यहाँ पर हमारे पास R है 0, 1, 1, 2, 2, 3, 2 तो यहाँ पर domain हमारे पास क्या है 0, 1, 2, 3, ठीक है यहाँ पर इसका domain से तल्लुक नहीं हमने range को देखना है range B के exact equal आनी चाहिए तो range है हमारे पास 1, 2, 3 यहाँ पर देखें दुबारा range रिपीट हो रही है तो range तो repeat हो सकती है लेकिन हमने उसको one time ही लिखना होता है तो range यहाँ पर इस function की है 1, 2, 3, वो equal है B के B set है हमारे पास 1, 2, 3 equal आगी range तो इसका मतलब है यह onto function है thus F so defined is an onto function और इससे हम क्या कहते है surjective function यह आपको names भी याद करने पड़ेंगे onto function की identification है no element of B is left alone B की किसी भी element को अकेला नहीं छोड़ा जा सकता फिर आगे हमारे पास E byjective function जिसे हम कहते है one to one correspondence a function is called byjective function if and only if function F is one and one and onto byjective function तब होता है जब one one और onto function मिल जाए ठीक है यहाँ पर हमने पड़ा one and one और into function मिलती है तो वो injective होता है अब हम पाड़ रहे हैं कि one and one और onto मिल जाए तो वो byjective होगा ठीक है one and one को हमने दो function के साथ मिला के देखा यह पहले हमने into के साथ मिला के देखा अब हम onto के साथ मिला के देख रहे हैं तो हम यहाँ पर क्या example ले लेते हैं for example a हमारे पास 1,2,3,4 है b 2,3,4,5 है we define a function a to be such that अच्छा पहले तो हम इसको देख लेते हैं कि onto function क्या होता है और one one function क्या होता है one one function यह होता है कि a की different images हो ठीक है इसको देखते हैं यह वो condition अप्लाई हो रही है इस पर देखें सब a यहाँ पर one two के सथ बना रहा है two three के साथ सब की a अलग image बना रहा है b का कोई भी element a को two times use नहीं कर रहा इसलिए यह तो प्रूब हो गया कि यह हमारे पास एक one and one function है अब on to function के लिए कि आने साइए कि b की कोई भी element को हाली ना छोड़ा गया हो तो यहां पर b की कोई भी element हाली नहीं छोटी इसलिए यह बाइजयक्टिव function भी है यानि यह on to function प्रूब हो गया है तो यह कथे मिलके बाइजक्टिव function हो जएगा क्यूंके one and one भी है इसमें x बिलांग करें a के और y बिलांग करें b 60 के तो हमारे पस किस तरह से यहां पे एक रिलेशन बना दिया है इनोंने 1 2 2 3 3 4 4 5 अब नोट करें यहां पे रेंज में कुछ रिपीट हो रहा है के नहीं अगर रेंज रिपीट नहीं होती तब हमारे पास वो हो जाता है 1&1 फंक्शन तो आप 1&1 फंक्शन के अडेंटिफिकेशन क्या मोट कर सकते हैं रेंज इस नौट रिपीटेड ठीक है रेंज मारे पास क्या आती है यहां पे 2 3 4 5 रेंज अलग है सबकी यानि यह 1&1 फंक्शन है अब अन्टू फंक्शन देखते हैं कि b की कि किसी भी ऐलमेंट को इसने ह राली नहीं छोड़ा अकेला नहीं छोड़ा आए जो उसली हमारे पास इसकी रेंज है वो इकल अने रेंट है सट बास अन्टू फंक्शन तो यह दोनों मिस इस міह दोनों कंडिशन अपलाई होती है इन रेंगर को यह पूंक्शन इम प्रूब करता है यह function one and one है क्योंके element जो a है उसके पास अलग image है बी में बी ने a की किसी भी element को two times use नहीं किया और on to इसलिए है क्योंके b की element की हर एक element की कोई न कोई image है a के साथ यहनी b की कोई element को हाली नहीं छोड़ा अब यहाँ पर यह note हम देख लेते हैं यह हमने साथ साथ पढ़ा है कि every function is a relation but converse may not be true कि हर function जो है relation होता है converse may not be true का मतलब है कि हर relation function नहीं हो सकता कुछ relations function नहीं होते और मैंने को बताया है उसकी क्या conditions है पहली condition है domain में repeat ना होता हो ठीक है range repeat कर सकते हैं अगर domain repeat कर रहा है तो वो obviously function नहीं हो सकता दूसरी हमारे पास यह है कि set एक ही element नहीं हाली छूटनी चाहिए बी की हम छोड़ सकते हैं लिकिन अगर एक ही हाली छूट की तो वो function नहीं हो सकता वो simply एक relation होगा 2 हमारे पास every function may not be one and one हर कोई function one and one नहीं हो सकता one and one function वो होता है कि a की b के साथ अलग-अलग images बनें यह जो हमारे पास on to or subjective function है यहां पे a की अलग-अलग images नहीं बन रही है देखें b की यह जो two है यह one को भी use कर रहा है three को भी अलग-अलग यह जिस नहीं बन रही है हम कैसे देखते हैं कि range repeat नहीं हो यहां पे range one, two, three, two यानि दो टाइम्स आ रहे two range repeat हो रही है तो यह हमारे पास one and one function ही तो हमने यहां पे क्या पड़ा कि हर function one and one नहीं हो सकता every function may not be on to, हर function on to नहीं हो सकता यानि हर function में जो है range b के equal नहीं हो सकती हमने अभी पहले देखा है कि range b का subset हो सकती है तो यह थे हमारे पास functions, उमीद है functions clear है अगर कोई भी confusion है या कोई question पूछना है तो comment से जरूर पूछिए